नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with Neha ma'am. तो चलो बच्चों, आज हम शुरू करते हैं लिंग। संस्कृत में लिंग कितने प्रकार के होते हैं, आज हम यह पढ़ेंगे। संस्कृत में लिंग तीन प्रकार के होते हैं, pulling, स्त्रीलिंग और npunskling. बहुत ही आसान है, आपको एक बार में ही यह समझ आ जाएंगे। हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं, pulling और स्त्रीलिंग, परंतु संस्कृत में तीन प्रकार के होते हैं। संस्कृत में npunskling और आ जाता है। pulling, जिन शब्दों से हमें पुरुष जाति का बोध होता है उन्हें हम pulling कहते हैं। जैसे नरः, बालक, गज, अश्वः, नृप, हस्तः, मयूर आदि। अब हम चलते हैं स्त्रीलिंग की तरफ। स्त्रीलिंग, जिन शब्दों से हमें स्त्री जाति का बोध होता है उन्हें हम स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे बालिका, छात्रा, लता, नारी, सखी, देवी आदि। इस प्रकार से जो भी महिलाओं के नाम होते हैं वो सभी स्त्रीलिंग में आ जाते हैं। अब हम चलते हैं npunskling की तरफ। npunskling जिन शब्दों से, जिन शब्दों का संबंध न पुरुष जाति से हो और न ही स्त्री जाति से हो, उन्हें हम npunskling शब्द कहते हैं। अब npunskling में कौन-कौन से शब्द आते हैं? फलम, पुस्तकम, नेत्रम, गृहम, पुष्पम, मित्रम, चक्रम आदि। ये सारे जो नाम हैं सभी npunskling में आते हैं। ये थे आपके pulling, स्त्रीलिंग और npunskling शब्द। अब हम pulling से स्त्रीलिंग शब्द कैसे बनते हैं वो अब हम देखते हैं। जैसे स्वामिन, इसका स्त्रीलिंग होगा स्वामिनी। बुद्धिमत, इसका स्त्रीलिंग होगा बुद्धिमती। बलवत, बलवती। विद्वश, विदुषी। कीदृश, कीदृशी। भागिने, भागिनेयी। अजः, अजा। प्रिय, प्रिया। वत्सः, वत्सा। छात्रः, छात्रा। बालकः, बालिका। राजन, राज्ञी। किशोर, किशोरी। इंद्रः, इंद्राणी। ये हैं आपके pulling से स्त्रीलिंग शब्द। मैंने आपको pulling, स्त्रीलिंग और npunskling शब्द पढ़ा दिए हैं। बहुत ही आसान है, बहुत ही सरल है। आप एक बार दो बार इनका रिवीजन करना, आपको ये याद हो जाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अच्छे अच्छे कमेंट करें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।